Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का सेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो Sainik school, military school, RIMC या फिर अदर एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जहां पे जनरल नॉलेज में Current Affairs पूछे जाते हैं। तो ये सेशन उन सभी के लिए हेल्पफुल होने वाला है। सबसे फर्स्ट तो आपको यहाँ पे बता दूं कि इस सेशन में हम लोग february 2024 से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स को कवर करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी रखता है। और ऐसे ही रेगुलर सेशंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। उन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। सो, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारे इस सेशन को। सबसे फर्स्ट अगर मैं यहाँ पे आपसे बात करूँ कि इम्पॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आ रहा है कि recently prime minister Narendra Modi ने हमारे गगनयान मिशन के लिए जो एस्ट्रोनॉट्स होंगे उनके नेम एंड फेस अनवील कर दिए हैं। अभी तक आप सभी को इतना ही पता था कि इसरो की तरफ से एक गगनयान मिशन जो है वो लॉन्च किया जाएगा और गगनयान मिशन के थ्रू इंडिया कुछ एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने वाला है खुद से, और ऐसा बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन के रूप में जाना जाता है। लेकिन एग्जैक्टली किन लोगों को भेजेगा उनके नेम अभी तक डिस्क्लोज नहीं किए गए थे। तो ये वो फोर एस्ट्रोनॉट्स हैं जिनके नेम डिस्क्लोज किए जा चुके हैं। पहले पर्सन आपके सामने आते हैं प्रशांत बालाकृष्णन नायर, सेकंड पर्सन आते हैं आपके सामने अजीत कृष्णन, थर्ड पर्सन है Angad Pratap and fourth person आपके सामने है शुभांशु शुक्ला। तो ये चार नाम डेफिनेटली आप याद कर लीजिएगा क्योंकि अपकमिंग एग्जाम में आपसे इनके बारे में क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछा जाएगा। एंड आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, प्रेजेंटली इसरो के चेयरपर्सन कौन है? आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट न्यूज़, चूँकि आप सभी डिफेंस रिलेटेड एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली जानते हैं कि डिफेंस में बहुत सारे एक्सरसाइज कंडक्ट किए जाते हैं। अब डिफेंस एक्सरसाइज का बेसिक सा मतलब क्या है कि ऑल टाइम तो यहाँ पे युद्ध या वॉर नहीं होने वाला, लेकिन अगर वॉर होता है तो उसके लिए आप अपने आप को क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे, और प्रिपेयर करने के लिए डिफेंस एक्सरसाइज मस्ट होते हैं। तो यहाँ पे इंडियन आर्मी और साथ में जापान की जो ग्राउंड सेल्फ डिफेंस फोर्स है, जिसे आप जापानीज आर्मी भी कह सकते हैं, इन दोनों ने मिलकर एक एक्सरसाइज कंडक्ट किया है जिसका नाम है धर्मा गार्डियन 2024। कहाँ पे कंडक्ट किया है? Mahajan field firing range Rajasthan में। तो क्वेश्चन क्या बन सकता है कि इंडियन आर्मी और जापानीज आर्मी ने रिसेंटली जो एक्सरसाइज कंडक्ट किया उसका नाम क्या है, या फिर ऐसा कर दिया जाएगा कि धर्मा गार्डियन 2024 किन दो कंट्रीज़ के बीच में ऑर्गेनाइज किया गया, या फिर क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि धर्मा गार्डियन 2024 इंडिया के किस स्टेट में ऑर्गेनाइज किया गया। तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आप इजीली आंसर करने के केपेबल हो जाएंगे। इस चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आता है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने रिसेंटली एक सुदर्शन सेतु ब्रिज को इनॉग्रेट कर दिया है, जिसे आप यहाँ पे राइट हैंड साइड पे इमेज में देख पा रहे होंगे। ये जो सुदर्शन सेतु ब्रिज है इसे बनाया गया है गल्फ ऑफ कच्छ के ऊपर, जो गुजरात में बेस्ड है, और ये बेसिकली द्वारका को कनेक्ट करता है भेट द्वारका आइलैंड से। तो इसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, Dwarka to Bhet Dwarka easily transport कर सकते हैं, आराम से आप वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कर पाएंगे। और ये जो ब्रिज है ये अराउंड टू किलोमीटर लंबा है और इंडिया का longest cable stayed road bridge का जो है अवार्ड इसे मिल जाता है। तो ये इम्पॉर्टेंट होगा कि इंडिया का longest cable stayed road bridge कौन सा है, तो आप बताएंगे सुदर्शन सेतु ब्रिज है। और ये जो सुदर्शन सेतु ब्रिज है ये किसको कनेक्ट करता है, तो द्वारका मेनलैंड से भेट द्वारका को कनेक्ट करने का काम करता है। कितना लंबा है, दो किलोमीटर लंबा है और पहले इसे सिग्नेचर ब्रिज के रूप में जाना जाता था। रिसेंटली इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया है, सुदर्शन सेतु कर दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे इससे रिलेटेड हो जाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करूं, आप सभी जानते होंगे शशि थरूर के बारे में, प्रोमिनेंट ऑथर हैं ये, इनके बहुत सारी बुक्स हैं एंड अगर आप अपने इंग्लिश को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करना चाहते हैं देन डेफिनेटली आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं क्योंकि इनके इंग्लिश सुपर्ब है। तो ऐसे में इन्हें क्या किया गया, एक अवार्ड दिया गया है रिसेंटली और वो अवार्ड का नाम है Cavalier de la Legion d'Honneur. Basically ये फ्रेंच नेम है, Cavalier de la Legion d'Honneur एक फ्रेंच नेम है जिसे अगर आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो बन जाएगा Knight of the Legion of Honour. ये अवार्ड रिसेंटली इनको दिया गया है, किन की तरफ से दिया गया है, क्योंकि नाम में ही मैंने कहा फ्रेंच है तो मतलब फ्रांस की तरफ से इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। चलिए तो एक क्वेश्चन आपसे मैं पूछता हूँ कि फ्रांस की कैपिटल क्या है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि फ्रांस की कैपिटल क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, छत्रपति शिवाजी महाराज को आप सभी जानते होंगे, ठीक है, प्रोमिनेंट मराठा फाइटर फाइटर के रूप में ये जाने जाते हैं।
एंड रिसेंटली इनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन महाराष्ट्र के जो सीएम है एकनाथ शिंदे, इन्होंने इनके दंड पट्ट जो आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हैं, ये एक टाइप का स्वॉर्ड है जो आप अपने हाथ में पहन सकते हो और उससे फिर आप अटैक कर सकते हो। तो इसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अपना एक ऑफिशियल स्टेट वेपन के रूप में डिक्लेयर कर दिया है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि रीसेंट टाइम पीरियड में आप ये भी देख रहे होंगे कि हमारे तरफ से नेवी के जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो छत्रपति शिवाजी महाराज से इंस्पायर्ड की जा रही है। जैसे अभी नेवल इंसाइन में ऑक्टागन शेप का हम लोगों ने यूज़ किया, वो भी शिवाजी महाराज से ही रिलेटेड है। सेम एज अभी हम लोगों ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में इनके जो पोर्ट्स से रिलेटेड जो फोर्ट हैं उनको हम लोगों ने नॉमिनेट किया है। अगर वो एप्लीकेबल हो जाता है तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उनको शामिल कर लिया जाएगा। तो अल्टीमेटली शिवाजी महाराज से बहुत सारा इंस्पिरेशन लेते हुए वर्क यहाँ पे किया जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आता है 19 फरवरी के दिन लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी जो है, या फिर आप लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी भी बोल सकते हैं, इन्हें वाइस चेयरपर्सन बना दिया गया है आर्मी स्टाफ का। इनके पहले lieutenant general M V Suchindra Kumar इस पोस्ट पे थे, तो उनके बाद अब इंडिया के नए vice chief of army staff कौन बन चुके हैं? उपेंद्र द्विवेदी जी बन चुके हैं। और यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछना चाहूँगा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है? ठीक है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। एंड आपके लिए एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि ये पर्सन जो है ना, ये एल्यूमिनाई है Sainik school रेवा के, और रेवा कहाँ पे आता है? एमपी में आता है। और आप सभी जानते हैं कि अगर आप Sainik school की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर कर सकते हैं और आपका फ्यूचर कितना ब्राइट हो सकता है Sainik school से, उसका एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल है। तो इन्हें आप याद रखेंगे एज अ आर्मी नहीं, vice chief of army staff के रूप में। नेक्स्ट थिंग, जैसा कि मैंने कहा कि अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं for RIMC, RMS, Sainik school, Navodaya Vidyalaya and other various entrance examinations के लिए आप हमारे साथ लाइव सेशन गूगल मीट के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। रेगुलर डाउट सॉल्विंग क्लासेस होती है, रिकॉर्डेड वीडियोस आपके लिए अवेलेबल होते हैं ताकि आप टाइमली रिवाइज कर सकें। इतना ही नहीं, लिमिटेड बैच साइज होता है ताकि इंडिविजुअली बच्चे के ऊपर अटेंशन दिया जा सके और वीकली टेस्ट के साथ previous year questions and mock test का भी सॉल्यूशन यहाँ पे ओवरऑल किया जाता है ताकि आप एग्जाम में डेफिनेटली एक्सेल कर सकें। तो अगर आप हमारे साथ जुड़कर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं, बट उसके पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है देन डेफिनेटली इसे एक लाइक कीजिएगा ताकि इसी पे बेस्ड मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आपके लिए ला सकूं। अगर आप इस पे 100 लाइक्स कर देते हैं देन डेफिनेटली आपके लिए एमसीक्यू सेशन भी मैं यहाँ पे अवेलेबल करवा दूंगा, जो बेसिकली हमारे इनरोल्ड स्टूडेंट्स के लिए होता है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में आप सभी ने सुना होगा। तो रिसेंटली जो ज्ञानपीठ सिलेक्शन बोर्ड है उन्होंने एक Indian poet, lyricist and film maker, जिन्हें आप जानते हैं गुलजार के नाम से, ये लेफ्ट साइड वाली इमेज है, और एक संस्कृत के scholar and educator Jagat Guru Rambhadracharya ji को, इन दोनों को सिलेक्ट किया है for Jnanpith award for the year 2023। अब यहाँ पे ये कंफ्यूज नहीं होना है कि अभी तो 2024 चल रहा है, लेकिन मैं ज्ञानपीठ अवार्ड की बात कर रहा हूँ 2023। देखो एक्चुअल में क्या होता है, प्रीवियस ईयर में जो लोग बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं अपने वर्क के लिए, उन्हें अपकमिंग ईयर में ये अवार्ड दिया जाता है। तो ऑलवेज आप 2024 में 2023 का अवार्ड पढ़ेंगे, 2025 में 24 का पढ़ेंगे एंड सो ऑन, ऐसे ही यहाँ पे चलता है। तो जगत गुरु रामभद्राचार्य और गुलजार साहब को यहाँ पे क्या दिया गया, ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जा रहा है फॉर 2023 के लिए, और ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है इंडियन वुमेन बैडमिंटन टीम से रिलेटेड। इन्होंने रिसेंटली गोल्ड मेडल अचीव किया है बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में, और ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि फर्स्ट टाइम हम लोगों ने बैडमिंटन एशियन टीम चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल अचीव किया है और स्पेशली वुमेन टीम ने यहाँ पे अचीव किया है, तो डेफिनेटली ये आपके लिए क्या है, इम्पॉर्टेंट है। अगली न्यूज़ आती है इंडियन नेवी से रिलेटेड। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि डिफेंस रिलेटेड एक्सरसाइज होते रहते हैं, तो इंडियन नेवी ने twelfth edition of naval exercise को कंडक्ट किया जिसका नाम था मिलन। ये 2024 में फरवरी में विशाखापत्तनम में ऑर्गेनाइज किया गया था, और इसके बारे में आप ये याद रखिएगा कि यहाँ पे इंडिया की तरफ से मोर देन 50 कंट्रीज को पार्टिसिपेशन के लिए बुलाया गया था, और बहुत सारे नेवल शिप्स आप यहाँ पे इमेज में देख भी पा रहे होंगे, जिससे आपको इसकी क्लैरिफिकेशन मिल जाती है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है एक्सरसाइज मिलन किससे रिलेटेड है, तो आपका आंसर होगा नेवी से रिलेटेड है। ये बहुत ही इजी सा सिंपल सा क्वेश्चन आपके लिए हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के बारे में, और सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन अगले पांच सालों तक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फाइव इयर्स तक अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो फाइनेंस कमीशन इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की तरफ से हर पांच साल के लिए एक फाइनेंस कमीशन को अपॉइंट किया जाता है। प्रेजेंटली जो फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया है उसके चेयरपर्सन है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जी, जो यहाँ पे मिड में आप इमेज देख पा रहे हैं। तो डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जी एंड इनकी जो मेंबर टीम है उन लोगों ने फर्स्ट टाइम यहाँ पे मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी। किस चीज़ पे ये मीटिंग करते हैं, क्या डिसाइड करते हैं? तो देखिए, जितना भी पैसा गवर्नमेंट के पास टैक्स के थ्रू कलेक्ट होता है, आप चाहे एक डेयरी मिल्क परचेज कर रहे हैं, आप कार परचेज कर रहे हैं, आप हाउस परचेज कर रहे हैं, ईच एंड एवरीथिंग, जितनी भी चीज़ें आप कर रहे होते हैं वहाँ पे टैक्स रेवेन्यू जो है वो कलेक्ट किया जाता है। तो उस टैक्स रेवेन्यू को सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए कि सेंट्रल गवर्नमेंट को उसमें से कितने पैसे मिलेंगे और स्टेट गवर्नमेंट को उसमें से कितने पैसे मिलेंगे, उसको डिसाइड करने का जो काम होता है वो इन्हीं का होता है। फाइनेंस कमीशन अपनी रिकमेंडेशन देता है। तो ये जो फाइनेंस कमीशन है ये थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2025 के दिन अपना जो फाइनल रिकमेंडेशन है तब तक इन लोगों को अवेलेबल कर देना है और इनकी रिकमेंडेशन के ऊपर फर्स्ट अप्रैल 2026 से लेकर अगले पांच सालों तक जो है वो पैसे का बंटवारा किया जाएगा between centre and state government. तो अगले पांच सालों तक तो आपको एक ही नाम याद रखना है, सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन। चेयरपर्सन कौन है? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। हो सकता है टाइमली चेंज हो जाए, तो जब भी अपडेट होंगे हम लोग रेगुलर बेसिस पे आपके साथ शेयर करते रहते हैं। नेक्स्ट न्यूज आता है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड से रिलेटेड। देखिए, कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो केरला में अवेलेबल है। इन्होंने एक टाई अप किया भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड या बीपीसीएल से। आप लोगों ने पेट्रोल पंप्स देखे होंगे, बीपीसीएल के बहुत सारे पेट्रोल पंप इंडिया में अवेलेबल हैं। किस चीज़ का टाई अप किया है इन्होंने? तो ये green hydrogen production facility develop करने वाले हैं। मतलब कि हाइड्रोजन गैस को यहाँ पे, हाइड्रोजन फ्यूल को यहाँ पे डेवलप किया जाएगा और वो भी सस्टेनेबल तरीके से विदाउट पॉल्यूशन, और उसका एनर्जी का ये अपने यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। तो इसका मतलब है ग्रीन एनर्जी डेवलपमेंट में, specifically green hydrogen energy development में ऐसा करने वाला जिस एयरपोर्ट के पास खुद का ये ऑपरेशनल पोर्ट अवेलेबल होगा वो वर्ल्ड का पहला पोर्ट बन चुका है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वर्ल्ड का पहला ऐसा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन चुका है जहां पे क्या किया जा रहा है, तो आप यहां पे आसानी से बोल सकते हैं कि यहां पे ये अपने यहाँ पे ग्रीन एनर्जी को डेवलप करने वाले हैं। तो कितना इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, इसे डेफिनेटली आप याद कीजिएगा। नेक्स्ट थिंग, यहाँ पे न्यूज़ आपके सामने आती है, recently prime minister Narendra Modi ji UAE के विजिट पे गए थे। आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, यूएई का फुल फॉर्म क्या है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। एंड यूएई में इन्होंने सबसे लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल को इनॉग्रेट कर दिया है, जो आप यहाँ पे बैकग्राउंड में इमेज देख पा रहे हैं। ये यूएई के अबू धाबी में इनॉग्रेट किया गया है। इस टेम्पल का नाम है बैप्स हिंदू मंदिर। क्या नाम है इसका? बैप्स हिंदू मंदिर। अब बैप्स का मतलब क्या है? तो इनको बनाने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो संस्था है जिन्होंने इस टेम्पल को बनाने का काम किया है, उनके नाम पे ये बैप्स हिंदू मंदिर है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? बोचन स्वामी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण। रिपीट करूंगा, बोचन स्वामी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण हिंदू मंदिर का इनॉग्रेशन अबू धाबी में, यूएई में किया जा चुका है। अबू धाबी में स्पेसिफिकली किस जगह पे? तो मुरीका नाम के प्लेस पे इसे डेवलप किया गया है, मुरीका नाम के प्लेस पे इसे बनाया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज आता है, गवर्नमेंट की स्कीम्स डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो देखिए, recently prime minister Narendra Modi ने पीएम सौर्य घर मुफ्त बिजली योजना को स्टार्ट कर दिया है। अब ये जो मुफ्त बिजली योजना है ना, ये एक्चुअल में मुफ्त इस टाइप से नहीं है कि आपको सब कुछ फ्री मिलेगा। ये इस टाइप से है कि अगर आप अपने घर की छत पे सोलर पैनल लगा लेते हैं, अपने घर की छत पे क्या करते हैं, सोलर पैनल लगा लेते हैं, तो सोलर पैनल की वजह से जो सनरेज ट्रैप होंगी और वो लाइट एनर्जी को यहाँ पे इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करके आपको अवेलेबल करवाएगा, उसकी वजह से आपका बिजली का बिल जीरो होने वाला है। इसका मतलब मुफ्त बिजली होने वाली है। लेकिन सोलर पैनल लगवाना फ्री नहीं है। अगर आप अपने एक्सपेंसेस पे सोलर पैनल लगाते हैं तो गवर्नमेंट आपको 40% सब्सिडी अवेलेबल करवाएगी। मतलब अगर ये सोलर पैनल मार्केट में 1 लाख का अवेलेबल है तो आप इसको कितने में, 60,000 में लगवा पाएंगे, बाकी का गवर्नमेंट आपको सब्सिडी अवेलेबल करवाएगी। एंड अगर आपको इस स्कीम में पार्टिसिपेट करना है तो अपने आसपास के जो एनर्जी डिस्कॉम्स हैं या फिर जो सोलर पैनल डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनसे कांटेक्ट करें। पहले भी कई बार हो चुका है, मैंने अगर कोई गवर्नमेंट स्कीम्स बताई है तो लोग मेरे पास ही आ जाते हैं लोन दे के लिए कि सर आपने वीडियो में बताया था लोन मिल रहा है तो लोन दे दो। भैया काम किसका है? बैंक का है। सेम एज इस वर्क के लिए भी आप कहाँ पे जाएंगे, आपको गवर्नमेंट साइट्स पे अप्लाई करना है, आपको सोलर पैनल लगाने वाली कंपनी से इसके बारे में डिस्कस करना है। तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है आपके लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्या फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो थे पीवी नरसिम्हा राव, सेकंड चौधरी चरण सिंह, और इन्हीं के साथ साथ एक साइंटिस्ट है एम एस स्वामीनाथन, इनको यहाँ पे भारत रत्न अवार्ड के लिए नॉमिनेट कर दिया गया है। इनमें से अगर मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करूं तो आप सभी ने ग्रीन रेवोल्यूशन का नाम सुना होगा, ठीक है। तो एम एस स्वामीनाथन जो बंदे हैं ना, ये इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन को स्टार्ट करने वाले थे। तो अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि भाई वर्ल्ड के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन किसने स्टार्ट किया था, उनका नाम आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। Next news Indian air force से रिलेटेड। इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक एक्सरसाइज किया गया है जिसका नाम क्या रखा गया, वायु शक्ति 24 रखा गया है। कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया? राजस्थान में इसे ऑर्गेनाइज किया गया। तो वायु शक्ति किससे रिलेटेड है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एयरफोर्स से रिलेटेड। और नाम में ही आप पकड़ पाओगे, वायु मीन्स एयर, तो क्लियरली आप वायु शक्ति से बोल दोगे एयरफोर्स का एक एक्सरसाइज था। कहाँ ऑर्गेनाइज किया? तो ये याद रखना 24 का सेशन जो था वो राजस्थान में ऑर्गेनाइज किया गया था। नेक्स्ट न्यूज आता है, आप सभी जानते हैं इंडिया में 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज अभी वर्तमान में अवेलेबल हैं। उनमें से एक स्टेट जो है वो झारखंड, वहाँ पे झारखंड मुक्ति मोर्चा नाम की एक पार्टी से जो पर्सन नॉमिनेट होकर आते हैं चंपई सोरेन, इन्हें यहाँ पे बना दिया गया है झारखंड का नया चीफ मिनिस्टर। तो याद रखेंगे झारखंड के न्यू चीफ मिनिस्टर कौन है, चंपई सोरेन जी हैं। तो जब कभी भी आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हो ना कि लास्ट टाइम पे कि सीएम कौन है, गवर्नर कौन है, वहां पे आप ये अपडेट डेफिनेटली कर लीजिएगा। नेक्स्ट न्यूज आता है इंडियन नेवी की तरफ से 2024 को ईयर ऑफ नेवल सिविलियंस यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि इसकी वजह से हम लोग यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को इफिशिएंटली काम में ले पाएंगे। ऐसे ही आप लोगों ने सुना होगा इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट, तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट भी यहाँ पे अनाउंस किया गया था। तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट किस ईयर को अनाउंस किया गया था वो भी आप साथ में कमेंट करके यहाँ पे बताइएगा, और इस फैक्ट को तो डेफिनेटली आप लर्न करने वाले हैं। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है देन डेफिनेटली आप वीडियो को लाइक करके अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। And second most important thing, आप अपने फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट के थ्रू बता सकते हैं कि आपको इस सेशन में क्या अच्छा लगा। और ऐसे ही रेगुलर सेशंस देखने के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। एंड अगर आप हमारे साथ जुड़कर live classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर 7737653468 पे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।